हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए एक नया अपडेट लेकर आया हूं। दोस्तों, यह अपडेट उन कैंडिडेट्स के लिए है जिनको बीएड फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आया है और उनको अब एडमिशन की नोटिस आई है थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के लिए। यहाँ पर आप देख रहे हो directorate of distance education university of Kashmir. तो उन्होंने क्या कहा है इस नोटिफिकेशन में, वो आप यहाँ पर देखिए। It is notified for the information of all those B.Ed students batch 2020 and other eligible candidates whose result was declared recently for B.Ed first and second semester that their provisional admissionprocess for third and fourth semester shall be read as per the below schedule. तो नीचे यहाँ पर डेट दिया गया है कि कौन से डेट पर आपको एडमिशन कर देना है। दोस्तों, जो कैंडिडेट्स कश्मीर से बिलोंग करते हैं यानी कश्मीर चैप्टर से बिलोंग करते हैं, उनको कहाँ पे हार्ड कॉपी सबमिट कर देनी है फॉर्म की। पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म भर देना है, उसके बाद आपको वो हार्ड कॉपी सबमिट कर देनी है। कहाँ पे? Directorate of distance education, headquarter, main campus, university, ये कश्मीर चैप्टर वालों के लिए है। उसके बाद जो लेह कारगिल से बिलोंग करने वाले कैंडिडेट्स हैं उनको अपने कंसर्नड स्टडी सेंटर जो है लेह कारगिल में, वहाँ पर उनको हार्ड कॉपी सबमिट कर देनी है। और जो कैंडिडेट्स जम्मू चैप्टर से बिलोंग करते हैं उनको regional centre for distance learning university of Kashmir Bathindi Jammu में जो है वहाँ पर ये फॉर्म सबमिट कर देना है। डेट यहाँ पर आप नोट कीजिए, 27 जनवरी से लेकर 15 फरवरी तक आपको ये फॉर्म सबमिट कर देने हैं वहाँ पर। उसके अलावा यहाँ पे कहा है कि In their own interest, the candidates are advised to read the instructions carefully before filling in and submitting the admission form. तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, इनको हम यहाँ पर रीड करते हैं। Candidates are advised to choose the methodology and optional paper carefully. Change of methodology optional paper is not permissible in any case. Later on, for third semester, candidates are advised to choose one methodology paper among the following as per their choice. दोस्तों, यहाँ पर जो ये पेपर्स दिए गए हैं मेथडोलॉजी पेपर्स थर्ड सेमेस्टर को, थर्ड सेमेस्टर वाले कैंडिडेट्स को इनमें से एक पेपर चूज़ कर देना है। और यहाँ पे ये साफ-साफ लिखा है कि आप इसको ध्यान से चूज़ कीजिए अपने हिसाब से, क्योंकि बाद में ये चेंज नहीं हो सकता है, यही इस इंस्ट्रक्शन में लिखा गया है। तो यहाँ पर सोच समझकर आप ये चूज़ कीजिए कि जो आपको अच्छा लगे या जिसमें आपकी नॉलेज अच्छी है वही आप चूज़ कीजिए, क्योंकि बाद में आप इसको चूज़ नहीं कर सकते हो। उसके अलावा जो फोर्थ सेमेस्टर है, likewise fourth semester candidates are advised to choose one optional paper among the following. तो फोर्थ सेमेस्टर वालों को इनमें से एक सब्जेक्ट चूज़ कर देना है। तो ध्यान दीजिए, कोई भी एक आपको चूज़ कर देना है, लेकिन बाद में आप ये चेंज नहीं कर सकते हो। अभी से आपको ये सोच समझ कर कोई भी एक यहाँ पर चूज़ कर लेना है। उसके अलावा यहाँ पर एक और पॉइंट कहा गया है, fees for the third and fourth semester will be reflected in the pay slip. जब आप ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिलअप कर देंगे तो वहाँ पर आपको एक पे स्लिप भी डाउनलोड हो जाएगी। उस पे स्लिप पर फीस लिखा हुआ होगा कि आपको कितना फीस देना होगा। Please note that the fees is accepted by all designated branch of Jammu and Kashmir. इतना तो आपको पता है कि किसी भी जम्मू कश्मीर बैंक में आप ये फीस पे कर सकते हो। Candidate should ensure that he has passed 50% papers in the recently declared result of B.Ed first and second semester. इतना तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि 50% पेपर्स आपको पास होने चाहिए फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में, तभी आप यहाँ पर थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर में एडमिशन ले सकते हैं। The link of admission form shall be available at university website. दोस्तों यहाँ पर जो ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है इसी पर आपको फॉर्म अवेलेबल रहेगा। And students are directed to go through the instructions keen keenly before submitting the admission form, especially while opting for the choice for methodology या optional papers. Candidates are also required to attach a self-attested result printout copy B.Ed first and second semester. दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो B.Ed फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आया है उसका प्रिंट आउट कॉपी आपको फॉर्म के साथ रखना है along with the admission form and original fees receipt only university copy. तो ये चीज़ें आपको फॉलो करने हैं और फॉर्म सबमिट कर देना है अपने अपने स्टडी सेंटर या अपने अपने ब्रांच में। तो दोस्तों ये था एक अपडेट B.Ed थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर एडमिशन के हवाले से। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you.